Bigg Boss Salman Khan ने लगाई Bebika की क्लास, Elvish को Maa के सामने पड़ी फटकार। Bigg Boss के घर में 29 July को बहुत ही गंभीर माहौल रहा। Salman Khan Weekend Ka Vaar के दौरान बहुत सीरियस थे। ऐसे में सलमान ने हफ्ते भर हुई बदतमीजियों की खबर ली। Weekend Ka Vaar में सलमान खान शुरू से ही काफी सीरियस नजर आए। सलमान खान इस दौरान घरवालों से कहते दिखे कि ओटीटी है तो क्या हुआ, इसके ये कतई मतलब नहीं कि कोई कैसी भी भाषा का इस्तेमाल करे। हर जगह सेंसर होता है, अगर यहाँ नहीं है फिर भी हम ये गरिमा बनाए रखने की कोशिशों में जुटे रहते हैं। Bebika की तरफ उठी सलमान खान की उंगली। Bigg Boss के घर में बीते हफ्ते में काफी घमासान हुआ था। शो में Bebika की कभी मनीषा तो कभी अभिषेक और कभी Elvish से खटपट हुई। टास्क के दौरान Bebika और मनीषा काफी वाइल्ड हो गए थे, जिसके बारे में सलमान खान पूछते नजर आए। सलमान का पहला सवाल था कि किसने इस घर में कम गलत किया। ऐसे में मनीषा रानी ने हाथ उठाया। वहीं सलमान ने पूछा कि सबसे गलत किसने किया, इस पर Bebika ने हाथ उठाया और माफी मांगी। लेकिन सलमान ने Bebika को अच्छे से रोस्ट करने का मन बना लिया था। ऐसे में Bebika को सलमान ने वही बातें इशारों में समझाई जो अक्सर पूजा भट्ट उन्हें कहते हुए टोकती रहती हैं। Bebika इस दौरान काफी शर्मिंदा हुई, लेकिन अभी तो और भी ब्लास्ट होना बाकी था। सलमान ने लगाए Elvish की क्लास, Maa को भी बुलाया ऑनलाइन। सलमान अब Elvish, अभिषेक और मनीषा की तरफ आए। सलमान ने मनीषा से पूछा कि मनीषा तो तुमने इस हफ्ते कुछ गलत नहीं किया। इस पर मनीषा ने कहा जी नहीं। सलमान ने याद दिलाया कि Elvish ने जो भी कहा उस पूरी घटना को बताओ। ऐसे में मनीषा हंसते हुए बोली कि नहीं बोल सकते। सलमान ने तब मनीषा को सुनाते हुए कहा कि तुम गलती भी करती हो तो हंस के जवाब देती हो, क्या ये शर्मिंदगी है। ऐसे में मनीषा माफी मांगती हैं। फिर सलमान गुस्से में वही पुराना फुटेज दिखाते हैं जिसे देखकर Bebika स्तब्ध रह जाती है। Elvish Bebika के बारे में काफी गलत शब्दों का इस्तेमाल करते हैं और उनके सोशल मीडिया पोस्ट पर आए कमेंट्स को लेकर उल्टा बोलते दिखे। सलमान ने इस दौरान मनीषा रानी को खदेड़ा और कहा कि एक औरत के बारे में ऐसी बातें तुम्हारे सामने हो रही थी और तुम हंस रही थी। मनीषा ऐसे में सिर झुकाए नजर आई। इसके बाद सलमान ने Elvish को कहा कि तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। इसके बाद Elvish की मॉम को ऑनलाइन बुलाया गया। ऐसे में Elvish अपनी मॉम से नजरें नहीं मिला पाए। सलमान ने तब उन्हें कहा कि तुम्हारी मॉम को ये नहीं दिखाया है अभी। ऐसे में Elvish को समझ आया कि उन्होंने क्या किया है। फिर Elvish समेत बाकी लोगों से माफी मांगी।